रोमियों के नाम पॉलुस प्रेरित की पत्री दस्वा अध्याए हे भाईयों मेरे मन की अभिलाशा और उनके लिए परमेश्वर से मेरी प्रार्थना है कि वे उध्धार पाएं क्योंकि मैं उनकी गवाही देता हूँ कि उनको परमेश्वर के लिए धुन रहती है परंतु बुद्धिमानी के साथ नहीं क्योंकि वे परमेश्वर की धार्मिक्ता से अंजान होकर और अपनी धार्मिक्ता स्थापन करने का यत्न करके परमेश्वर की धार्मिक्ता के आधीन न हुए क्योंकि हर एक विश्वास करने वाले के लिए धार्मिक्ता के निमित मसीही विवस्था का अंत है क्योंकि मूसा ने यह लिखा है कि जो मनुष उस धार्मिक्ता पर जो विवस्था से है चलता है वह इसी कारण जीवित रहेगा परंतु जो धार्मिक्ता विश्वास से है वह यों कहती है कि तू अपने मन में यह नह कहना कि स्वर्ग पर कौन चढ़ेगा अर्थात मसी को उतार लाने के यह कि वचन तेरे निकट है तेरे मुह में और तेरे मन में है यह वही विश्वास का वचन है जो हम प्रचार करते हैं कि यदि तू अपने मुह से इश्य को प्रभू जानकर अंगिकार करे और अपने मन से विश्वास करे कि परमेश्वर ने उससे मरेहों में सिजलाया तो तू निश्टे उधार पाएगा, क्योंकि धर्मिक्ता के लिए मन से विश्वास किया जाता है, और उधार के लिए मुह से अंगिकार किया जाता है, क्योंकि पवित्र शास्त्र यह कहता है, कि जो कोई उस पर विश्वास करेगा, वह लज्जित न होगा, यहूदियों और वह उधार पाएगा फिर जिस पर उन्होंने विश्वास नहीं किया वे उसका नाम क्यों कर लें और जिसकी नहीं सुनी उस पर क्यों कर विश्वास करें और प्रचारक बिना क्यों कर सुनें और यदी भेजे न जाएं तो क्यों कर प्रचार करें जैसा लिखा है कि उनके ये शाया कहता है कि हे प्रभु किसने हमारे समचार की प्रतीती की है, सुविश्वास सुनने से और सुनना मसीह के वचन से होता है, परंतु मैं कहता हूँ, क्या उन्होंने नहीं सुना? सुना तो सही, क्योंकि लिखा है कि उनके स्वर सारी प्रत्वी पर और उनके वचन जग पिर मैं कहता हूँ, क्या इस्राइली नहीं जानते थे? पहले तो मुसा कहता है कि मैं उनके द्वारा जो जाती नहीं, तुम्हारे मन में जलन उप जाऊंगा, मैं एक मूढ जाती के द्वारा तुम्हें रिस्त दिलाऊंगा. फिर यशाया बड़े हियाओ के साथ कहता है कि जो मुझे नहीं ढूरते थे, उन्होंने मुझे पा लिया, और जो मुझे पूछते भी न थे, उन पर मैं प्रगट हो गया. परंतु इस्राइल के विश्य में, वे यह कहता है कि मैं सारे दिन अपने हाथ एक आग्या न मानने व हाथ.